नगर पंचायत सिरसी में नगर पंचायत चेयरमैन नूरजहां वसीम के कार्यकाल पूरा होने के मौके पर नगर पंचायत कार्यालय में चेयरमैन की विदाई पार्टी समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें नगर पंचायत कर्मचारी एवं अधिकारीगण मौजूद रहे। कार्यक्रम में सर्वप्रथम चेयरमैन द्वारा किए गए विकास कार्यों को लेकर चर्चा की गई एवं बीते कार्यकाल को याद भी किया गया। कार्यक्रम के दौरान चेयरमैन पति चौधरी वसीम खान ने भावुक होते हुए कहा कि कार्यकाल का समय तो निर्धारित होता है, जो एक दिन पूरा होता ही है, लेकिन जिस तरह से इस दौरान आप सभी का प्यार मिला, आपकी सेवा करने का मौका मिला, उसको लेकर मानो आज ऐसा लग रहा है कि मैं अपने परिवार से दूर हो रहा हूँ। चौधरी वसीम खान ने यह भी कहा कि कार्यकाल बेशक पूरा हो गया है, लेकिन फिर भी मैं नगर पंचायत के समस्त कर्मचारी एवं सिरसी नगर पंचायत की सभी जनता के साथ दिन रात खड़ा हूँ। मुझसे जो भी मदद लोगों की हो सकेगी उसके लिए मैं हमेशा तैयार हूँ। कार्यक्रम के बाद समस्त सफाई कर्मियों को सम्मानित भी किया गया। उसी के साथ साथ कार्यकाल के आखिरी दिन चेयरमैन ने चौकी के सामने बने यात्री स्टैंड का भी उद्घाटन किया। उसके बाद चेयरमैन पति चौधरी वसीम खां सिरसी के सबसे बड़े प्रोजेक्ट पक्षी विहार पहुंचे, जहां उन्होंने एमआरएफ सेंटर का निरीक्षण किया। साथ ही पक्षी विहार में स्थित गौशाला पहुंचकर गौ सेवा भी की। इस पूरे पाँच साल के कार्यकाल को लेकर चौधरी वसीम खां ने city news से क्या कहा, आप यह रिपोर्ट देखिए।
आज आपकी पत्नी जो चेयरमैन नगर पंचायत सिरसी रही हैं नूरजहां वसीम जी, उनका आज कार्यकाल भी पूरा रहा है। कैसे पूरे पाँच साल रहे सर, कितना विकास कार्य सिरसी को दिया आपने?
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के माध्यम से पूरी नगर पंचायत की जनता का शुक्रिया अदा करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि मेरा पाँच साल का जो कार्यकाल रहा उसमें उतार चढ़ाव आए, जो विरोधी थे विकास कार्यों में मेरे आड़े भी आए, लेकिन ऊपर वाले ने जहाँ भी है उनको कामयाब नहीं होने दिया और मैंने जहाँ जहाँ जो जो कार्य कराने के थे उनमें काम कराए। जैसे मैरिज हॉल हैं उनमें स्टे करा दिया, दीवानी में केस पहुंचा दिया, लेकिन अल्लाह का ऐसा करम रहा कि तीन चार महीने में मैंने वो स्टे कटवा के और मैरिज हॉल तैयार करा दिया। तीन मैरिज हॉल हमारे तैयार हो गए हैं और छह गेट जो नगर पंचायत में छह गेट हमने बनवाने का चुनाव में वादा किया था, वो छह गेट नगर पंचायत में बनवा दिए गए हैं। अच्छी अच्छी सड़कें बनवाई हैं, नाले बनवाए हैं, स्कूलों में बहुत काम कराया है। जो पचास साल से स्कूलों में कोई काम नहीं हुआ था वो इसी साल में मैंने पूरे स्कूलों में, प्राइमरी स्कूल हो चाहे जवाहरलाल इंटर कॉलेज हो, और शमशान घाट नया एक ठाकुरों के मोहल्ले में वो बनवा के दिया, तीन पहले बना के दिए थे, छह लगभग तालाब बना के दिए हैं बहुत अच्छे अच्छे सुंदर। और जो नगर में एक अस्पताल की बहुत कमी थी, क्योंकि अस्पताल एक नगर पंचायत सिरसी ऐसी है कि जहां नहीं है पचास हजार की आबादी और एक लाख से ज़्यादा अधिक आसपास के गांव देहात के लोग भी यहाँ पे सिरसी से अटैच रहते हैं। तो हमने वो अस्पताल भी अपने नगर पंचायत सिरसी में फ्री किराए पर और ऐसा अस्पताल जो यूनानी अस्पताल उसमें बड़ी अच्छी अच्छी दवाएं मिल रही हैं और एक होम्योपैथिक अस्पताल जो वो भी यहाँ से चला गया था उसे भी हमने लाके अपने नगर पंचायत में केबिन बनाकर सारी सुविधाएं डॉक्टरों को देकर और वो चालू कराया है। और इसके अलावा भी लाइट का काम बहुत बड़ा हमने कराया है। जितने संपर्क मार्ग हैं और हाई मास लाइटें हैं, गली कूचों में हैं, सफाई व्यवस्था घर घर से कूड़ा उठाने का काम किया है। घर घर से कूड़ा उठा के हमारी गाड़ी लाती है, दो टाइम सफाई होती है। नगर के अंदर सुबह छह बजे हमारे कर्मचारियों ने जाकर जो भी सड़कें नगर की हैं उनमें साफ सफाई की और इसकी हम हमें जो है लोगों से बहुत ज़्यादा उसकी मुबारकबाद देते हैं, तारीफ करते हैं कि सफाई व्यवस्था सिरसी में बहुत अच्छी है। एक एमआरएफ सेंटर जो सरकार की बहुत बड़ी एक योजना चल रही है, हर हमने जिले में सबसे पहले एमआरएफ सेंटर बनवाया है। एमआरएफ सेंटर में पूरा प्लास्टिक और लोहा, टीन, जूता, चप्पल, पन्नी, थैला, कट्टा, हर चीज अलग करने का सबके अलग अलग हमने कंपार्ट बना के दिए हैं। और पक्षी विहार जो सिरसी का एक पक्षी विहार जो आज मैं जहां खड़ा हूं यहाँ पे लोगों का अवैध कब्जा था, उस कब्जे को हटाकर हमने हमारे जो अधिकारियों ने भी हमारा बहुत साथ दिया इसमें, माननीय डीएम जिलाधिकारी जो भी रहे और अब जो हमारे फिलहाल एसडीएम साहब यहाँ से चले गए दीपेंद्र यादव जी, उनका तो वाकई बहुत बड़ा योगदान रहा। कम से कम उनके यहाँ पे सौ चक्कर लगे होंगे, हमें वो मार्गदर्शन देते थे और हम लोग उनके बताए हुई उस पर गौर कर कर हमने दस हजार पौधे यहाँ पे लगाकर आज देखिए वन जैसा खड़ा है, जैसे बहुत बड़ा कोई वन हो गया यहाँ। और चिड़ियों के लिए यहाँ पे एक आब दाना डालने की जगह बनाई है, वहाँ पे चिड़ियों के लिए हम दाना डलवाते हैं। और भी हमारे जो छोटे मोटे जो प्रोजेक्ट हैं वो सब हमने करा दिए। हमारे सिरसी के अंदर गौशाला जो नगर पंचायत की ये अस्थायी गर्म गौशाला है जहां हम लोग खड़े हैं, आप देख रहे हैं ये पीछे गाय हैं, तो इसके लिए चारा बुवाने के लिए हमने जगहों में जमीन जो है यहाँ चारा बुवाया, पीछे भी और भी हम यहाँ पे वक्त जरूरत पर हमेशा गौशाला पर आते रहते हैं। अभी एसडीएम साहब ने हमने आके उस दिन इनको झूले जो टाट की झूले हैं वो सबको उस दिन भी हम यहाँ पिना के गए। माननीय एसडीएम साहब हमारे जो संभल एसडीएम है वो साथ आए और हमारे अधिसाथी अधिकारी। तो हम यहाँ गौशाला पे भी बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। ज़िले में हमारे जैसी गौशाला भी कहीं नहीं चल रही। हम यहाँ पे गौशाला में भी बढ़ चढ़ का हिस्सा लेते हैं, क्योंकि गौशाला के गायें जानवर जो हैं, इन्हें अल्लाह भी खुश होता है, ईश्वर खुश होता है। अगर हम लोगों की भी जिम्मेदारी है इनका ध्यान रखें, और ये बहुत बड़ा पुण्य का काम है। तो
सर, फिलहाल अभी चुनाव जो है वो कुछ महीने के लिए टल सा गया है, अभी जो है डिसाइड होगा कि किस कब चुनाव होगा, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आप क्या सिरसी के लोगों को मैसेज देना चाहते हैं अपने?
मैं आपके चैनल के माध्यम से यही मैसेज देना चाहता हूँ कि पाँच साल जो मैंने काम किया है वो सबके सामने है। इस काम की रफ्तार को थमने न दें, क्योंकि लोग जो है तरह तरह की सोच बनाए बैठे हैं। उनकी सोच क्या है और पिछले चेयरमैनों की सोच क्या थी, और अब जो दस साल में मैंने काम किया है, तो जनता को खुद सोच समझ के, जनता बहुत समझदार है, मैं उन्हें कोई निर्देश नहीं दे सकता, वो जो भी है सब जानती है जनता। जनता का सब देखा हुआ है, जो जो काम हुए हैं, इसकी रफ्तार को न रुकने दें। आने वाला चुनाव है, सोच समझ के अगर जो बचे हुए काम हैं, जो अभी रह गए हैं, मैं उन्हें भी आपके चैनल के माध्यम से अगर मुझे अल्लाह ने, ईश्वर ने मौका दिया तो मैं उन कामों को भी करा के दिखाऊंगा। केंद्रीय विद्यालय का प्रस्ताव मैंने इसी महीने में पास करा दिया, भूमि चिन्हित हो गई है और अल्लाह ने चाहा वो भी केंद्रीय विद्यालय भी इस जिले में जो मिला है वो भी हम बनवा के दिखाएंगे। और बाकी जो है जो भी और काम है उन्हें सबको हम ये चाहेंगे कि बचे हुए काम जो भी हैं वो पूरे हों।
वसीम जी को अगर सिरसी की जनता दोबारा फिर जो है मौका दे देती है तो सिरसी के लिए दो बड़े कौन से काम होने वाले हैं सर?
एक तो सब में बड़ा काम तो सिरसी में ये केंद्रीय विद्यालय का ही होगा, और इसके अलावा भी एक आध मैं लड़कियों का कॉलेज और लाऊंगा, क्योंकि लड़कियों का एक राजकीय कन्या स्कूल है, इंटर कॉलेज, उसमें क्षमता से ज्यादा बच्चियां हैं, बहुत दिक्कत है। अब मैं ये चाहता हूं कि एक कॉलेज कोई और ऐसा केंद्रीय विद्यालय आए या किसी भी राज्य सरकार से आए, तो मैं अपने बच्चों के लिए एक कॉलेज और लाने की कोशिश करूंगा। दूसरा, एक एक जिम करने का एक बहुत, मैं ये चाहता हूं एक प्रोजेक्ट ऐसा लाऊंगा कि जो जिसमें जिम करने वाली मशीनें और एक बिल्डिंग बनवाऊं, उसमें जिले में सब में अच्छी बिल्डिंग हो, क्यों कि ये जो जहां हम खड़े हैं ये जो जगह है यहाँ पे खुली हवा है और लोग यहाँ जिम करने आएंगे, क्योंकि आजकल बीमारियां तरह तरह की लोगों को डॉक्टर भी बताते हैं। हम लोग जो है ऐसी एक मशीनें लगाकर, ऐसी एक बिल्डिंग बनाकर देंगे कि जो लोगों में स्वास्थ्य के संबंध में उन्हें फ़ायदा मिले। और एक मैं जो है प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जो है वो मैंने ज़मीन चिन्हित कर दी है वो बनवाने के लिए। वो जो मुझे ज़मीन ना मिलने पर और ढाई साल कोरोना, दो साल कोरोना में रहे और वो नहीं बन पाया, लेकिन ज़मीन चिन्हित कर दी है, इंशाअल्लाह वो भी हम बनवा के देंगे।